नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे, जो हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज डिस्कस कर रहे हैं Data Structures के ऊपर। उसकी लास्ट वीडियो है आज। 10 क्वेश्चंस मैं यहाँ पर डिस्कस करूंगा। 4 वीडियो हम कंप्लीट कर चुके हैं। बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चंस मैं लेके आया हूं जो लास्ट वीडियो में बी ट्री से रिलेटेड है। ट्री के अंदर कुछ ट्रिक्स मैं आपको समझाऊंगा, तो प्लीज लास्ट तक इस वीडियो को सुनना। हर एक चीज बारीकी से आपको क्लियर करके दिखाऊंगा मैं यहां पर, तो हर चीज हर पॉइंट आपको सुनना है और समझना है। तो स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करने से पहले प्लीज लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें इस वीडियो को। क्वेश्चन है पहला हमारा इस वीडियो का, कंसिडर द फॉलोइंग 2 3 ट्री, जिसको हम बी ट्री भी बोलते हैं, with a minimum degree of 2। यहां पर डिफाइन किया हुआ है 2 3 4, एक ट्री का नाम दिया हुआ है जिसको हम बी ट्री भी बोलते हैं। यहां पर पूछा बोला हुआ है कि मिनिमम डिग्री ऑफ 2 है in which each data item is a letter. यहां पर जो क्वेश्चन दिया हुआ है वो लेटर की फॉर्म में है। Usual alphabetic ordering of letter is used in constructing the tree. जो क्वेश्चन है वो हम अल्फाबेटिक ऑर्डरिंग को यूज करते हुए कंस्ट्रक्ट करेंगे। What is the result of inserting G in the above tree. यहां पर जो ये ट्री दी हुई है, ये ब्लू पेन से मैंने लिखा हुआ है, दिस इज द ट्री जो गिवन है, और इसके कॉरस्पॉन्डिंग हमारे पास चार ऑप्शन दिए हुए हैं। चारों ऑप्शन को देखने से बेटर है कि हम पहले ये समझे बी ट्री का मतलब यहां पर है क्या। तो मैं आपको क्लियर कर देता हूं यहां पर पॉइंट, जैसे कि ये ट्री है आपको गिवन है 2 3 4 ट्री का मतलब क्या है। 2 3 4 का मतलब है 2, दैट मीन्स ये जो बेसिकली दिया हुआ है इसका मतलब है यहां पर जो हमारे एटमोस्ट कितने नंबर ऑफ चिल्ड्रन हो सकते हैं बी ट्री के अंदर। ये बेसिकली ये टाइप है बी ट्री की, तो उसके अंदर यहां पर जो मैक्सिमम लिखा होता है उतने नंबर ऑफ मैक्सिमम चिल्ड्रन हो सकते हैं। 2 3 4 ट्री का मतलब क्या है, किसी भी पर्टिकुलर नोड के मिनिमम कितने नोड होंगे वो डिफाइन कर रहे हैं यहां पर 2 होंगे नंबर ऑफ चिल्ड्रन। प्लीज ध्यान रखना, ये जो आ, नाम से लिखा हुआ है उस नाम का मीनिंग मैं बता रहा हूं। इसका मतलब क्या है, मिनिमम कितने नंबर ऑफ चिल्ड्रन होंगे किसी भी पर्टिकुलर नोड के, वो होंगे 2, और मैक्सिमम कितने नंबर ऑफ चिल्ड्रन हो सकते हैं वो होंगे 4। तो इस टाइप से हम डिफाइन करते हैं 2 3 4 ट्री का। तो नंबर ऑफ मैक्सिमम 4 चिल्ड्रन होंगे, दैट मींस इसके मैक्सिमम 4 चिल्ड्रन हो सकते हैं। तो जितने नंबर ऑफ चिल्ड्रन हो सकते हैं उससे एक कम की वैल्यू होती है। की वैल्यू का मतलब क्या है, एक पर्टिकुलर नोड पे कितनी वैल्यू आप स्टोर कर सकते हो, क्योंकि we are talking about the B tree, और बी ट्री के अंदर हमेशा ये बैलेंस ट्री होती है। तो यहां पर नंबर ऑफ चिल्ड्रन 4 है, तो मैक्सिमम कितने की वैल्यू हो सकती है, की वैल्यू हो सकती है मैक्सिमम जितने नंबर ऑफ चिल्ड्रन है उससे एक कम।
ठीक है जी। तो मैक्सिमम यहां पर कितने नंबर ऑफ चिल्ड्रन है, 4। तो मैक्सिमम कितने नंबर ऑफ की वैल्यू स्टोर हो सकती है किसी भी पर्टिकुलर नोड पे, 3 की वैल्यू स्टोर हो सकती है। और ये हमेशा हमारा क्या होगा, शॉर्टेड ऑर्डर में होगा। दैट मीन्स के वन की वैल्यू हमेशा कम होगी के टू से, के टू की वैल्यू हमेशा कम होगी के थ्री से। तो इस टाइप से हम डिफाइन करते हैं। तो यहां पर जो क्वेश्चन में दिया हुआ है वो दिया हुआ है अल्फाबेटिक फॉर्म में, यहां पर वैल्यू ना देके अल्फाबेटिक लेटर दिए हुए हैं जो कि क्वेश्चन में लिखा हुआ है एल पी यू, ये फर्स्ट नोड पे वैल्यू इंसर्ट है। इसके जो चिल्ड्रन है आप देख सकते हो यहाँ पर 3 की वैल्यू है एक पर्टिकुलर नोड पे, तो total number of children maximum कितने हो सकते हैं, 4 हो सकते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन किया है इसने कि अगर मैं इंसर्ट करता हूं बी ट्री के अंदर इंसर्शन अगर मैं करता हूं तो उस केस में जी को मैं इंसर्ट कर रहा हूं तो ये इंसर्ट होने के बाद इसका रिजल्ट क्या आएगा। ये सिंपल सा क्वेश्चन है, ये इंसर्शन ऑफ बी ट्री के ऊपर कंसेप्ट है बेसिकली, ठीक है। तो इसको हमें अप्लाई करना है और ये चार ऑप्शन हमें गिवन है, इन चारों ऑप्शन को देखते हुए हम सोल्व करेंगे। तो बेटर है कि आपको मैं डायरेक्ट इसका समझा देता हूं कि कैसे हम इस क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। तो देखिए यहां पर जब मैं जी को इंसर्ट करूंगा, that will be check firstly root node. तो अल्फाबेटिक जो ऑर्डर होता है हमारा A B C D E F G H I J K L, ये मैं अल्फाबेटिक ऑर्डर यहां पर लिख लिया है। तो उसके अकॉर्डिंग हम यहां पर स्टोर करेंगे एलिमेंट्स को। देखिए जी को कंपेयर करा मैंने एल से, क्योंकि ये अल्फाबेटिक ऑर्डर में होगा, मतलब असेंडिंग ऑर्डर में होगा, तो जी को किससे कंपेयर करूंगा मैं, एल से। तो जी की वैल्यू एल से लेस देन है, तो वो कहां पर जाएगा, लेफ्ट में, ठीक है जी। अब यहां पर बी से कंपेयर करेंगे हम, बी से ग्रेटर है तो किससे कंपेयर होगा, एच से, एच से लेस देन है, दैट मीन्स जी कहां पर स्टोर होगा, जी स्टोर होगा बी जी एच आई, क्योंकि बी से ग्रेटर है और एच से स्मॉलेस्ट है। समझ में आ गया। मगर यहां पर प्रॉब्लम क्या आएगी, प्रॉब्लम अभी मैंने आपको बताया, प्रॉब्लम क्या आएगी, एक नोड पर मैक्सिमम कितनी वैल्यू स्टोर हो सकती है, 3 वैल्यू स्टोर हो सकती है। तो कहने का मतलब है यहां पर की वैल्यू कितनी आ गई, 4 की वैल्यू आ गई। तो इसको हम स्प्लिट करेंगे। स्प्लिट करने का सिंपल सा मेथड है कि यहां पर हम बी और जी को यहां स्टोर कर देंगे और आई को यहां पर, और एक नोड को प्रमोट कर देते हैं। ये दैट इज द मेथड. जब कभी भी हम किसी भी नोड को स्प्लिट करते हैं, स्प्लिट करने का मतलब है इस पर्टिकुलर नोड को हमने स्प्लिट कर दिया तो इसका लेफ्ट ये हो जाएगा, राइट ये हो जाएगा, क्योंकि ये बी ट्री की प्रॉपर्टी को फुलफिल करना चाहिए, ठीक है। अब यहां पर ये एच जो है प्रमोट हो गया, मतलब ऊपर क्या था हमारा, ऊपर था हमारा ऑलरेडी एल पी यू, तो एच जो है इनके साथ ज्वाइन हो जाएगा, एच कंपेयर होगा एल के साथ, एल से पहले एच स्टोर था, तो यहां पर इस पर्टिकुलर नोड पे क्या क्या वैल्यू हो जाएगी, एल पी यू।
अब प्रॉब्लम क्या आ गई, इस पर्टिकुलर नोड पे चार नोड आ गए, सॉरी फोर की वैल्यू आ गई। अब फोर की वैल्यू अगेन यहां पर आ गई, तो इसको भी हमें स्प्लिट करना पड़ेगा क्योंकि मैक्सिमम कितनी वैल्यू स्टोर हो सकती है, मैक्सिमम हमारी जो कंडीशन में दी हुई है मैक्सिमम थ्री वैल्यू स्टोर हो सकती है। तो हम एच एल को एज इट इज रखेंगे और पी को प्रमोट कर देंगे। तो बेसिकली जब हम इसको प्रमोट करेंगे तो प्रमोट करते हुए क्या हो जाएगा, स्ट्रक्चर बी जी यहां पर था और आई यहां पर था, ठीक है जी, एच एल यहां आ जाएगा, एच एल इसको पी को प्रमोट कर देंगे यहां पर और यू यहां आ जाएगा, ठीक है जी। अब मैंने इसको स्प्लिट कर दिया तो पी का लेफ्ट ये बन गया, राइट ये बन जाएगा, एच का लेफ्ट ये बन गया, एच और एल के बीच में आता है आई, ये बन जाएगा। अब जो रिमेनिंग नोड थे उसको एज इट इज हम कंप्लीट करते जाएंगे। देखिए Q T as it is था, आई के साथ एन था हमारा, तो आई एंड एन बिल्कुल, तो एच से ग्रेटर है I, L से लेस देन है, एल से ग्रेटर है एन, तो यहां पर आ जाएगा। यू किससे कनेक्ट हो जाएगा, यू के कॉरस्पॉन्डिंग क्यू टी यू से लेस देन थी और ग्रेटर देन, ये एज इट इज मैं यहां पर पुट करता जा रहा हूं वी एक्स जेड। तो ये हमारा स्ट्रक्चर बन जाएगा। इस स्ट्रक्चर को हम देखते हैं कहां पर मैच कर रहा है। तो आप देख सकते हो ये वाला स्ट्रक्चर बी को मैच कर रहा है एज इट इज, बी को मैच कर रहा है, ठीक है। ये वाला स्ट्रक्चर हमारा बी को एज इट इज मैच कर रहा है, तो हमारा आंसर हो जाएगा for this question is B. Clear? तो इस टाइप से हम बी ट्री के अंदर इंसर्शन करते हैं। तो होपफुली आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, in a full binary tree, full binary tree के ऊपर ये क्वेश्चन आया हुआ है। यहां पर देखिए तीन कंसेप्ट को मैं क्लियर करूंगा बहुत शॉर्टकट वे में। फुल बाइनरी ट्री है, if the number of internal node is I then the number of leaves L R. देखिए फुल बाइनरी ट्री कौन सी होती है पहले ये समझेंगे। फुल बाइनरी ट्री वो ट्री होती है जिसके या तो टू चिल्ड्रन होते हैं या एक भी चिल्ड्रन नहीं होता। जैसे कि मान लीजिए ये एक फुल बाइनरी ट्री है, ठीक है जी। अगर मैं इसको डिजाइन करूं ये भी एक फुल बाइनरी ट्री है, ठीक है। यहां पर इसको मैं डिजाइन करूं तो ये भी एक फुल बाइनरी ट्री है। यहां पर इसको मैं अगर इस टाइप से डिजाइन करूं तो ये भी फुल बाइनरी ट्री है। तो अलग अलग मैंने वेरिएशन आपको दिखा दी है। तो यहां पर ये पूछा हुआ है फुल बाइनरी ट्री के अंदर अगर n number of internal node है, इंटरनल नोड कौन से होते हैं? इंटरनल नोड वो नोड होते हैं जिसके फर्दर चिल्ड्रन होते हैं, ठीक है। तो यहां पर अगर मैं देखूं इंटरनल नोड इस ट्री के अंदर वन टू थ्री इंटरनल नोड है जिनके चिल्ड्रन है, ठीक है। तो ये तो इंटरनल नोड है, तो इसके अंदर लीफ नोड कौन से है? लीफ नोड वो होते हैं जिनके कोई चिल्ड्रन नहीं होता, ठीक है। तो यहां पर अगर हम देखें एल से रिप्रेजेंट कर रहा हूं मैं वन टू थ्री फोर, तो यहां पर एन की वैल्यू कितनी है? एन की वैल्यू मतलब Number of internal node three है तो लीफ नोड कितने आएंगे, फोर। इसके अंदर देखते हैं हम वन और टू, यहां पर एन की वैल्यू कितनी है टू, तो लीफ नोड कितने आ रहे हैं थ्री। यहां पर एन की वैल्यू अगर मैं देखूं, एन मतलब इंटरनल नोड, तो वन है ओनली, और लीफ नोड कितने हैं टू, तो एन की वैल्यू वन है तो लीफ नोड टू आ रहे हैं, एन की वैल्यू टू है तो लीफ नोड थ्री आ रहे हैं, एन की वैल्यू थ्री है तो लीफ नोड फोर आ रहे हैं। दैट मीन्स जितने भी इंटरनल नोड है उससे एक ज्यादा हमारे लीफ नोड होते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा for this question is second. ठीक है, इसको आप अलग अलग वेरिएशंस के क्वेश्चन आ सकते हैं। मान लीजिए आपको क्वेश्चन पूछ ले कि लीफ नोड आपके क्वेश्चन में गिवन हो, लीफ नोड की वैल्यू जो है वो आई है, क्लियर, तो टोटल नंबर ऑफ नोड कितने होंगे, टोटल नंबर ऑफ नोड कितने होंगे पूरी ट्री के अंदर। तो कैसे बताओगे आप, जितने भी लीफ नोड है plus internal node, internal node कितने होंगे, अगर लीफ नोड आई है तो एक कम हमारा इंटरनल नोड होगा। अभी हमने देखा जितने भी इंटरनल नोड है उससे एक ज्यादा लीफ नोड होते हैं, तो यहां पर क्वेश्चन को चेंज कर दिया इसने, लीफ नोड कितने दे रखे हैं आई, तो एक कम इंटरनल नोड होंगे, तो मैं यहां पर लिख सकता हूं आई माइनस वन, तो ये कितना हो जाएगा two I minus one. This is the answer whenever you will find out the total number of nodes and leaf node is given in the tree. ठीक है, इसी क्वेश्चन का अलग वेरिएशन भी आ सकता है। मान लीजिए आपको दिया हुआ है इंटरनल नोड, इंटरनल नोड दिया हुआ है और पूछा हुआ है टोटल नंबर ऑफ नोड कितने होंगे। इंटरनल नोड मान लीजिए आपको दिया हुआ है एल, ठीक है, तो total number of node in a tree, full binary tree की मैं बात कर रहा हूं, टोटल नंबर ऑफ नोड्स कितने होंगे हमारे। इंटरनल नोड अगर एल है तो एक ज्यादा हमारा लीफ नोड होता है, तो internal node plus leaf node that is equal to total number of nodes, तो टू एल प्लस वन आ जाएगा whenever internal node is L. तो ये दो सिचुएशन मैंने आपको बताई, इस टाइप के भी क्वेश्चन आए हुए हैं अलग से, तो मैंने एक ही क्वेश्चन के अंदर आपको तीनों क्वेश्चन की पॉइंट क्लियर कर दिया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है हमारा फोर्टी थ्री, फोर्टी थ्री क्वेश्चन बहुत ही अच्छा कंसेप्ट है जो अभी हमने देखा था, आ, उसके ऊपर ये क्वेश्चन आया हुआ है। Which of the following is true about binary tree. Binary tree के लिए यहां पर पूछा है कि कौन सी कंडीशन ट्रू कंडीशन है। तो देखिए पहला पॉइंट है every binary tree is either complete और फुल। देखिए कंप्लीट और फुल के ऊपर यहां पर रिलेशन पूछा हुआ है बाइनरी ट्री के साथ, तो तीन ट्री का मीनिंग आपको पता होना चाहिए, बाइनरी ट्री का मीनिंग पता होना चाहिए इस क्वेश्चन को कंप्लीट करने के लिए, कंप्लीट ट्री का पता होना चाहिए और फुल बाइनरी ट्री का भी मीनिंग क्लियर होना चाहिए। तो चारों के कॉम्बिनेशन यहां पर दे रखे हैं, तो बेटर है कि मैं पहले आपको समझा देता हूं कि यहां पर मीनिंग है क्या। देखिए फुल बाइनरी ट्री अभी हमने देखी पिछले क्वेश्चन में, फुल बाइनरी ट्री का मतलब होता है every node other than leaf, leaf के अलावा जितने भी नोड है उनके कितने चिल्ड्रन होंगे, टू चिल्ड्रन होंगे। मैंने वहां पर डेफिनेशन में बताया था आपको Every node should have zero और मोर, जीरो और एग्जैक्टली टू चिल्ड्रन। तो ये बात कर रहे हैं, वही बात है, मीनिंग वही बता रहा है ये। अगर लीफ नोड नहीं है तो उसके कितने चिल्ड्रन होंगे, टू चिल्ड्रन होंगे। तो बात वही है कि अगर नोड, मैं सारे नोड की बात कर रहा हूं तो जीरो या दो चिल्ड्रन होंगे, ठीक है। सेकंड, कंप्लीट बाइनरी ट्री क्या होता है? कंप्लीट बाइनरी ट्री होता है every level should be complete. Should be complete का मतलब है हर एक लेवल पर लेफ्ट और राइट दोनों कंप्लीट होंगे। जो लास्ट लेवल होता है हमारा, लास्ट लेवल, वो हमेशा लेफ्ट टू राइट फिल होगा। All nodes are fill as far as left, left to right हम फिल करेंगे तो वो कंप्लीट बाइनरी ट्री होगा। तो मैंने यहां पर चार सिचुएशन आपके सामने ड्रॉ कर रखी है। चारों सिचुएशन को थोड़ा सा एक बार समझ लेते हैं। देखिए ये वाला जो क्वेश्चन है इसके अंदर अभी मैंने पिछले एग्जाम्पल में आपको बताया, ये जो है हर नोड के दो नोड है, इस नोड के भी दो नोड है, इस नोड के भी दो नोड है, बाकी जो है उनका कोई भी चिल्ड्रन नहीं है। तो ये फुल बाइनरी ट्री तो है मगर ये कंप्लीट नहीं है। क्यों? क्योंकि कंप्लीट बाइनरी ट्री बोलता है हर नोड कंप्लीट होगा। कंप्लीट का मतलब है दोनों चिल्ड्रन होंगे, तो इस नोड के दोनों चिल्ड्रन नहीं है। अगर ये कंप्लीट नहीं है तो लास्ट लेवल होना चाहिए, last level left to right fill होगा। तो ये तो इसका तो लेफ्ट पार्ट नहीं आया, इसका लेफ्ट पार्ट नहीं आया तो इसका लेफ्ट पार्ट कैसे आ गया पहले राइट वाले का, ठीक है। तो ये कंप्लीट नहीं है मगर फुल है। दूसरा एग्जाम्पल है ये वाला, इसके अंदर आप देख सकते हो कि फुल बाइनरी ट्री है या नहीं है। इस नोड का एक ही चिल्ड्रन है, दो चिल्ड्रन नहीं है, तो ये फुल तो नहीं होगा। कंप्लीट इसलिए नहीं है क्योंकि इसका लेफ्ट पार्ट ना होके राइट पार्ट है, तो लेफ्ट टू राइट फिल होता है ना कि राइट टू लेफ्ट। तो ना तो ये कंप्लीट है और ना ही ये फुल है, ठीक है। तीसरी सिचुएशन है, देखिए सारे लेवल कंप्लीट है, last level left to right fill होना चाहिए, बिल्कुल इसका लेफ्ट है उसके बाद राइट, फिर लेफ्ट है, भले ही राइट ना हो मगर लेफ्ट टू राइट फिलिंग हो रही है। तो ये कंप्लीट तो है मगर फुल नहीं है। क्यों? क्योंकि इस नोड का एक लेफ्ट पार्ट है, राइट पार्ट नहीं है। फुल बाइनरी ट्री कहता है कि दोनों चिल्ड्रन होने चाहिए, अगर नहीं है तो एक, अगर ये चिल्ड्रन नहीं होता तो ये कंप्लीट भी होता और फुल भी होता। जैसे कि आप ये देख पा रहे हो, अगर मैं इसको ड्रॉ कर दूं तो ये फुल भी है और कंप्लीट भी है। तो यहां पर क्वेश्चन क्या है कि which of the following is true about the binary tree. तो आप देख सकते हो ये वाला जो पहला पॉइंट है, ये बाइनरी ट्री है या नहीं है? ये बाइनरी ट्री है मगर ये ना तो कंप्लीट है और ना ही फुल है। तो पहली कंडीशन इसने ट्रू कंडीशन पूछी है, पहली कंडीशन तो फॉल्स हो गई। जितनी भी बाइनरी ट्री है या तो वो कंप्लीट होगा या फुल होगा, कोई जरूरी नहीं है। आप देख सकते हो ये वाला एग्जाम्पल है जो कि बाइनरी ट्री तो है मगर कंप्लीट भी नहीं है और ना ही फुल है, तो ये तो इनकरेक्ट हो गया हमारा। क्लियर? सेकेंड ऑप्शन है every complete binary tree is also a full binary tree. अभी मैंने आपको बताया कि ये कंप्लीट है, ये वाली ट्री कंप्लीट है, ये वाला देखिए एग्जाम्पल, ये कंप्लीट है मगर फुल नहीं है, तो सेकंड वाली सिचुएशन भी हमारी रॉन्ग हो गई।
क्लियर? तो सेकंड वाली सिचुएशन भी हमारी रॉन्ग है। थर्ड सिचुएशन देखिए, every full binary tree is also a complete binary tree. अभी हमने देखा ये फुल है, ये वाला जो एग्जाम्पल था पहला एग्जाम्पल, ये फुल है मगर कंप्लीट नहीं है। तो थर्ड सिचुएशन भी हमारी, थर्ड स्टेटमेंट भी रॉन्ग स्टेटमेंट है। तो कहने का मतलब है इसका राइट आंसर हो जाएगा नन ऑफ दीज। तो होपफुली आपको समझ में आया होगा, मैंने सारी सिचुएशन यहां पर ड्रॉ की हुई है जिससे आपको ये स्टेटमेंट क्लियर हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है मिनिमम स्पेनिंग ट्री के ऊपर। एक एक पॉइंट मैं आपको क्लियर करता जा रहा हूं, तो प्लीज आप सुनते जाना और ध्यान से नोट डाउन अगर कर सकते हो तो नोट डाउन जरूर करना, क्योंकि आपको ये वाले जो नोट्स है वो हेल्प करेंगे आपको फ्यूचर में भी। तो यहां पर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक ग्राफ दिया हुआ है, उसमें ये कहा हुआ है कि एसी एंड बीसी, दो एज दी हुई है, एसी एंड बीसी दोनों की दोनों हमारी मिनिमम स्पेनिंग ट्री के अंदर आती है। तो what can be the minimum sum of weight of all edges in the graph G. देखिए तीन एज हमें दी हुई है, तीन एज में से दो एज का वेट दिया हुआ है, दोनों एज ये कह रहा है कि मिनिमम स्पेनिंग ट्री के अंदर इंक्लूड है। मिनिमम स्पेनिंग ट्री क्या होती है, सबसे पहले हम ड्रॉ करते हैं, जितने भी वर्टेक्स लिखे हुए हैं सबको कवर होना चाहिए, साइकिल बननी नहीं चाहिए। दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट है कि हर एक को हम इंक्लूड करेंगे मगर मिनिमम से मिनिमम वाले को सबसे पहले इंक्लूड करेंगे। तो यहां पर क्वेश्चन में कहा हुआ है कि बीसी और एसी एज को हम इंक्लूड करते हैं किसके अंदर, एमएसटी के अंदर। एमएसटी मतलब मिनिमम स्पेनिंग ट्री के अंदर, ठीक है। तो बीसी को हम ड्रॉ करेंगे और एसी को ड्रॉ करेंगे। अब मिनिमम स्पेनिंग ट्री क्या कहता है, हम मिनिमम से मिनिमम वाले को पिक करते हैं। अब एक एज हमारी रह गई है और ये एज ड्रॉ करते ही साइकिल क्रिएट हो जाएगी। तो मिनिमम स्पेनिंग ट्री कहता है कि स्पेनिंग ट्री का मतलब यही होता है there is, there should be no cycle. तो साइकिल तो नहीं है मगर हमें इस एज का वेट निकालना है। तो इस एज का वेट 9 भी हो सकता है और इस एज का वेट 10 भी हो सकता है। क्यों? क्योंकि जो वेट है वो 9 से ग्रेटर होगा तभी हम उसको इंक्लूड नहीं करेंगे, क्योंकि मिनिमम से मिनिमम वाले को हम पिक करते हैं। तो 2 को पिक कर चुके हैं, 9 को पिक कर चुके हैं, तो इससे बड़ा वैल्यू अगर होगी तभी हम उसको पिक नहीं करेंगे। अगर सेम वैल्यू भी हम ले लेते हैं, देखिए क्वेश्चन में हम सेम वैल्यू भी ले सकते थे, मगर उसमें प्रॉब्लम क्या आती कि एबी को भी हम इंक्लूड कर सकते थे। तो इसने तो डेफिनेटली ये क्वेश्चन में कहा हुआ है कि बीसी और एसी को इंक्लूड करना है आपको, बाकी कोई एज एमएसटी में नहीं आएगी। तो कहने का मतलब है कि इसके अंदर एबी का जो वेट होगा वो 9 से ग्रेटर होगा, ठीक है, और 9 से ग्रेटर कुछ भी हो सकता है, तो हम ट्राई करेंगे मिनिमम से मिनिमम रखते हैं हम हमेशा। तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगी, 10। तो अगर ये 10 है तो ये कभी भी इंक्लूड नहीं होगा एमएसटी के अंदर। तो 9 plus 2 11 plus 10 that is 21। यही पूछा हुआ है इसने, what can be the minimum sum of weight. देखिए यहां पर वर्ड लिखा हुआ है मिनिमम, तो मिनिमम से मिनिमम लिखेंगे हम, इसमें 10 भी हो सकती है, 11 भी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है। तो 10 हम यहां पर इंक्लूड करेंगे। Minimum sum of weight of all edges in the graph, तीन एज दे रखी है, तीनों का सम अगर हम करें तो कितनी वैल्यू आ रही है, 21। तो राइट आंसर हो जाएगा for this question is D. Clear. इसी टाइप से काफी क्वेश्चंस मैं लेके आया हूं, ग्राफ ट्री के ऊपर ही है ज्यादातर क्वेश्चंस, तो होपफुली आपको समझ में आ रहे हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे, the maximum degree of any vertex in simple graph with n vertices. देखिए लास्ट वीडियो में हमने सिंपल ग्राफ के ऊपर क्वेश्चन किया था। सिंपल ग्राफ का मतलब होता है कि जहां पर ना ही हमारी नो सेल्फ लूप, कोई सेल्फ लूप अलाउड नहीं है, और ना ही हमारा पैरेलल एजेस अलाउड है, no parallel edges will be allowed. तो इसने क्वेश्चन कहा कि मैक्सिमम डिग्री, जो पिछली वीडियो में क्वेश्चन था वहां पर यह पूछा हुआ था कि मैक्सिमम नंबर ऑफ एजेस कितनी होगी सिंपल ग्राफ में, यहां पर पूछा हुआ है maximum degree of any vertex. पूरे ग्राफ के अंदर, जैसे कि मान लीजिए यही ग्राफ में पिछले वाला एग्जांपल जो था, इसकी मैक्सिमम डिग्री, डिग्री क्या होती है, हर वर्टेक्स के कॉरस्पॉन्डिंग जितनी एजेस से कनेक्ट होता है वो उसकी डिग्री होती है। तो ये वाला वर्टेक्स मान लीजिए ए वर्टेक्स है, ये वर्टेक्स है बी, ये वर्टेक्स है सी, ये वर्टेक्स है डी। ए जो है वो बी से कनेक्ट हो सकता है, ए जो है वो सी से भी कनेक्ट हो सकता है, ए जो है वो डी से भी कनेक्ट हो सकता है। तो मैक्सिमम ए किससे कनेक्ट हो सकता है, बी से हो सकता है, सी से हो सकता है और डी से, तीन ही से कनेक्ट हो सकता है। सेल्फ लूप अलाउड नहीं है और मल्टीपल एजेस भी अलाउड नहीं है, उसी को हम सिंपल ग्राफ बोलते हैं। तो कहने का मतलब है ए जो है, टोटल वर्टेक्स कितने हैं यहां पर, एन की वैल्यू 4 है, तो एक पर्टिकुलर वर्टेक्स कितनों से कनेक्ट हो सकता है, एन की वैल्यू अगर 4 है तो कितनों से कनेक्ट हो रहा है ये, डिग्री ऑफ, अगर हम बात करें डिग्री ऑफ ए, वो मैक्सिमम कितनी हो सकती है, मैक्सिमम डिग्री ऑफ ए वो कितनी हो सकती है इस पर्टिकुलर एग्जांपल में 3। इसी तरह से maximum degree of B, B भी किससे कनेक्ट हो सकता है, सी से हो सकता है, ए से ऑलरेडी है और डी से हो सकता है। तो मैक्सिमम डिग्री बी की कितनी हो सकती है, 3। इसी तरह से मैक्सिमम डिग्री अगर हम बात करें सी की तो वो भी 3 हो सकती है, मैक्सिमम डिग्री ऑफ डी की वो भी 3 हो सकता है। आप देख सकते हो यहां पर इससे ज्यादा मैक्सिमम डिग्री नहीं हो सकती। यही हमने एग्जाम्पल लिया था मैक्सिमम नंबर ऑफ एजेस को निकालने के लिए। तो क्वेश्चन हमारा क्या था, अगर एन नंबर ऑफ वर्टेक्स है, यहां पर देखिए एन की वैल्यू कितनी है 4, तो मैक्सिमम डिग्री कितनी है एन माइनस वन। तो मैं यहां पर कह सकता हूं एन वर्टेक्स है तो मैक्सिमम डिग्री किसी भी पर्टिकुलर वर्टेक्स की, एनी वर्टेक्स की, तो वो कितनी होगी एन माइनस वन। तो second option is the right answer for this question. Next question है हमारा रेगुलर ग्राफ के ऊपर। क्वेश्चन है हमारा रेगुलर ग्राफ, तो रेगुलर ग्राफ में कैसे हम इंप्लीमेंट करेंगे वो थोड़ा सा हम देख लेते हैं। यहां पर देखिए रेगुलर ग्राफ क्या होता है पहले ये समझो, रेगुलर ग्राफ का मतलब क्या है। रेगुलर ग्राफ वो ग्राफ होता है जिसके अंदर जितने भी वर्टेक्स है, कोई भी ग्राफ रेगुलर कब होगा, जब जितने भी वर्टेक्स है सबकी डिग्री सेम होगी। जैसे कि मान लीजिए ये ग्राफ है, दो वर्टेक्स है ए और बी, हर एक की डिग्री कितनी है वन, तो हम इसको बोलेंगे रेगुलर ग्राफ है। अगर मैं ये वर्ट ये ग्राफ बनाता हूं, ग्राफ कुछ भी हो सकता है, यहां पर देखिए ए बी और सी, हर एक की डिग्री कितनी है टू है, तो ये भी एक रेगुलर ग्राफ है। ठीक है, पिछला एग्जांपल लिया था हमने, वो भी एक रेगुलर ग्राफ था, हर एक की डिग्री थ्री थी। तो यहां पर क्वेश्चन है कि नंबर ऑफ एजेस कितनी होगी उस रेगुलर ग्राफ में। डिग्री दी हुई है डी है और एन दिया हुआ है नंबर ऑफ वर्टेक्स है, तो दोनों चीज दी हुई है। डिग्री हमारी क्वेश्चन में दिया हुआ है। देखिए अब क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से समझना है। डिग्री यहां पर दी हुई है, हर वर्टेक्स की डिग्री कितनी है डी है, और नंबर ऑफ वर्टेक्स दिए हुए हैं एन नंबर ऑफ वर्टेक्स है। मान लीजिए यही एक एग्जांपल मैं ले लूं, ये ग्राफ है हमारा, तो इसमें एन की वैल्यू कितनी है थ्री और डी की वैल्यू कितनी है टू। डी का मतलब आ, हर एक वर्टेक्स की डिग्री कितनी है टू। तो यहां पर अगर मैं देखूं तो number of sum of degree of vertex निकालें हम, तो देखिए sum of degree of graph, ठीक है, sum of degree of graph क्या होगी आप बताइए। Sum of degree of graph होगा हर एक वर्टेक्स की डिग्री, कितनी डिग्री है यहां पर, डिग्री दे रखी है यहां पर सबका, हर एक वर्टेक्स की डिग्री जो है वो डी है। ठीक है जी, तो d plus d plus d up to कितने नंबर ऑफ वर्टेक्स कितने हैं एन तक है, तो एन नंबर ऑफ टाइम्स तक ये डी डिग्री निकलती जाएगी। तो मैं क्या कह सकता हूं, इसको अगर मैं सम निकालूं यहां पर इसका, तो ये क्या हो जाएगा d into n, d into n, इतनी हमारे क्या आ गई sum of degree of every vertex in the graph. ठीक है, तो एक फॉर्मूला होता है हमारा hand shaking, hand shaking formula होता है, थ्योरम होती है हमारी हैंड शेकिंग, वो क्या होती है, वो होती है sum of degree of all vertex, sum of degree of all vertex that should be equal to the two into number of edges. ये एक फॉर्मूला होता है हमारा, हैंड शेकिंग थ्योरम बोलते हैं इसको। तो sum of degree of all vertex वो क्या आ गई हमारी, d into n is equal to the two into e. मतलब एजिस को अगर निकालना है तो आप डायरेक्टली ऐसे निकाल सकते हो। तो एज की वैल्यू क्या आ जाएगी, e is equal to d n by two या एन डी बाई टू। तो टोटल नंबर ऑफ एजिस ही निकालनी थी हमें, तो वैल्यू क्या आ जाएगी n d by two. So fourth option is the right option for this question. Next question है हमारा डीएफएस के ऊपर।
तो अलग अलग मैं कंसेप्ट को पिक कर रहा हूं जिससे कि आपको कंसेप्ट भी साथ साथ क्लियर होता जाए क्वेश्चन के साथ साथ। तो यहां पर है if the DFS of the given graph it's the list, यहां पर ये बोला हुआ है डीएफएस, अगर हम डीएफएस लगाते हैं तो उसका जो रिजल्ट आता है A B C D E आता है, ठीक है। A B C and D E हमारा आता है। तो यहां पर ये बोला हुआ है कि ये जो क्वेश्चन दिया हुआ है उस क्वेश्चन के अंदर हमें ये बताया है कि label of the node mark one and two, so उसके कॉरस्पॉन्डिंग हमें ये बताना है कि इस क्वेश्चन में मैंने ग्राफ जो है वो बनाना था, वो ग्राफ मैं बना देता हूं। यहां पर आ, ग्राफ दिया हुआ है ये वाला, ये एक ग्राफ दिया हुआ है दिस वन बी, और यहां पर ये मार्क किया हुआ है वन, और यहां ये मार्क किया हुआ है सी, इसके कोरस्पॉन्डिंग मार्क किया हुआ है टू। तो ये क्वेश्चन हमारा दिया हुआ है और इसके अंदर ये पूछा हुआ है कि अगर मैं इसके अंदर मार्क करता हूं और डीएफएस हमारा निकल के आता है तो उसको जब हम फाइंड आउट करेंगे, देखिए क्वेश्चन में रिजल्ट जो है एबीसीडी आना चाहिए, then the label of the node, label हमें मार्क किया हुआ है मार्क वन एंड टू, वन एंड टू की जगह इसने पूछा हुआ है कि क्या आएगा, ये जो लेबल है वन एंड टू डीएफएस हम अप्लाई करें और रिजल्ट हमारा ये आए। तो देखिए डीएफएस क्या होता था हमारा, डीएफएस होता है हमारा डेप्थ तक जाएगा। तो सबसे पहले ए को ट्रेवर्स करेगा, ए के कॉरस्पॉन्डिंग ये एज बता रहा है, ये डायरेक्टेड एज है, तो ए के कॉरस्पॉन्डिंग कहां जाएगा, ये डायरेक्ट बी के ऊपर, बी से कहां पर जाएगा, ये वन की तरफ भी जा सकता है, सी की तरफ भी जा सकता है, मगर यहां पर दिया हुआ है क्वेश्चन का ध्यान से समझना, डीएफएस में ये दिया हुआ है रिजल्ट ये आएगा, तो ए बी के बाद कहां जाएगा ये रिजल्ट क्या चाहिए इसको, सी चाहिए, तो सी की तरफ जाएगा, दोनों तरफ जा सकता था ये, मगर यहां पर जाएगा क्योंकि रिजल्ट हमें दिया हुआ है, तो सी को ट्रेवर्स करेगा, सी को ट्रेवर्स करने के बाद ये यहां पर ना जाके डेफिनेटली यहां तक जाएगा क्योंकि डेप्थ, देखिए ये दिखने में ऐसा लग रहा है मगर डेप्थ का मतलब है पहले ए के बाद बी, बी के बाद सी और सी के बाद लास्ट तक जाएगा ये, डीएफएस का मतलब है डेप्थ तक जाएगा ये। तो सी के बाद किसको ट्रेवर्स करेगा, टू को, सी के बाद कौन सा नोड आएगा, सी के बाद डेफिनेटली क्या आएगा हमारा, डी आएगा, तो टू की जगह क्या आ जाएगा डी, और लास्ट नोड हमारा बच गया डी यहां पर आ चुका है, तो लास्ट नोड ई की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन की वैल्यू क्या हो जाएगी ई। तो यहां पर क्वेश्चन क्या किया हुआ है कि node one and two will be one and two, देखिए वन का वन की वैल्यू क्या है ई और टू की वैल्यू है डी, तो राइट आंसर हो जाएगा ई एंड डी। प्लीज ध्यान रखना क्वेश्चन में कंफ्यूज ना होना, मार्क वन एंड टू पूछा हुआ है, वन की वैल्यू है ई और टू की वैल्यू है डी, तो इसको गलती से मार्क ना कर देना, जो कि गलती जनरली स्टूडेंट्स करते हैं एग्जाम के अंदर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 48 और 8 question for this video. Question का जो मीनिंग है वो ये है, the minimum number of edges in a connected cyclic graph on n number of vertices. देखिए क्वेश्चन में यहां पर दिया हुआ है साइक्लिक ग्राफ है और उसके अंदर ये दिया हुआ है कि एक साइक्लिक ग्राफ है, उसके अंदर टोटल नंबर ऑफ वर्टेक्स कितने हैं, एन नंबर ऑफ वर्टेक्स है। तो ये बताइए मिनिमम नंबर ऑफ एजेस कितनी होगी। तो साइक्लिक ग्राफ होता है जिसके अंदर साइकिल हो, जिस ग्राफ के अंदर साइकिल हो। मान लीजिए ये एक साइकिल ग्राफ है तो इसमें मिनिमम नंबर ऑफ एजेस यही बन सकती है, इससे कम नहीं बनेगी। इसी टाइप से फोर वर्टेक्स दिए हुए हैं, एन की वैल्यू मैं फोर ले लेता हूं, तो मिनिमम नंबर ऑफ एजेस कितनी होगी, यहां पर भी यही मिनिमम से मिनिमम बनेगा, इससे कम में साइकिल नहीं बनेगी। तो यहां एन की वैल्यू अगर थ्री है तो एजेस कितनी यूज हो रही है, कनेक्टेड होना चाहिए। कनेक्टेड का मतलब है एक नोड दूसरे नोड पर कैसे ना कैसे डायरेक्टली या इनडायरेक्टली पहुंचना चाहिए, तो आपस में कनेक्ट होना चाहिए, ठीक है। तो ई की वैल्यू थ्री है, यहां एन की वैल्यू फोर है, तो ई की वैल्यू कितनी है यहां पर, फोर है। तो कहने का मतलब है जितनी नंबर ऑफ वर्टेक्स है उतने ही number of edges minimum required है फॉर एन साइक्लिक ग्राफ। तो answer should be B for this question. तो नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है हमारा फोर्टी नाइन्थ, फोर्टी नाइन्थ क्वेश्चन और ninth question for this video, वो हमारा है which of the following is true for computation time in insertion deletion minimum maximum element in a sorted array. देखिए सॉर्टेड एरे में अगर हमें इंसर्शन करना है या डिलीशन करना है तो हमेशा हमेशा हमें जब कभी भी इंसर्ट और डिलीट करना है तो we have to traverse all array and where that is a suitable position then it will take order of n time. आप एक चीज समझिए, आपको सॉर्टेड एरे दिया हुआ है, मान लीजिए वैल्यू दी हुई है वन फोर एट नाइन, आपको इंसर्ट करना है मान लीजिए सेवन, तो आपको हमेशा स्टार्टिंग से चलना पड़ेगा और लास्ट तक जरूर जाएंगे। लास्ट तक ना जाके फोर के बाद सेवन भी मिल सकता है, यहां पर भी आप इंसर्ट कर सकते हो, मगर हम हमेशा वर्स्ट केस लेके चलेंगे क्योंकि ऑप्शन में बिगो दिया हुआ है। हमेशा बिगो का मतलब है वर्स्ट केस टाइम कितना लगेगा, हम वर्स्ट केस लेके चलेंगे। मान लीजिए ये तो सेवन आ गया, मान लीजिए हमें टेन इंसर्ट करना होता तो वन से कंपेयर किया, फिर फोर से कंपेयर करेंगे, फिर एट से, फिर नाइन से, तो लास्ट तक तो हम गए। कहने का मतलब है जितने नंबर ऑफ एलिमेंट है उतना ही हमें टाइम लगेगा सर्च करने में फॉर एन इंसर्शन। इसी तरह से हमें डिलीशन करना है तो क्या पता लास्ट पोजीशन पे जो एलिमेंट है जो हम डिलीट करना चाह रहे हैं वो लास्ट पोजीशन पे हो, तो भी हमें मैक्सिमम टाइम कितना लगेगा। बिगो का मतलब है मैक्सिमम टाइम, तो मैक्सिमम से मैक्सिमम टाइम हमें लगेगा एन। तो इंसर्शन एंड डिलीशन, देखिए क्वेश्चन को समझो, insertion deletion minimum and maximum, चार चीज इसने पूछी हुई है। तो इंसर्शन एंड डिलीशन के लिए हमें क्लियर हो गया कि मैक्सिमम टाइम कितना लगेगा, ऑर्डर ऑफ एन। तो पहला और दूसरा ऑप्शन हमारा गलत हो गया, मतलब हमारे पास दो ही ऑप्शन बच गए हैं जो कि सी एंड डी दोनों में इंसर्शन और डिलीशन ऑर्डर ऑफ एन है। अब उसके बाद हमें निकालना है मिनिमम एंड मैक्सिमम। तो जब कभी भी हमें असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में दिया हुआ है, अगर हमें मिनिमम वैल्यू निकालनी है और हमें असेंडिंग ऑर्डर में दिया हुआ है, तो पहली पोजीशन में हमें जो वेरी फर्स्ट एलिमेंट होगा वो हमें मिनिमम से मिनिमम मिल जाएगा। और मैक्सिमम अगर हमें निकालना है तो जो लास्ट पोजीशन पे जो वैल्यू होगी वो हमें मैक्सिमम मिल जाएगी। कहने का मतलब है कि सिर्फ और सिर्फ हमें लेफ्ट हैंड या राइट हैंड को देखना है और हमें मिनिमम या मैक्सिमम एलिमेंट डेफिनेटली पूरा मिल जाएगा, क्योंकि क्वेश्चन में गिवन है कि शॉर्टेड एरे आपको गिवन है। शॉर्टेड एरे गिवन है, इसका मतलब है कि आपको कितना टाइम लगेगा मिनिमम और मैक्सिमम फाइंड आउट करने में, ऑर्डर ऑफ वन टाइम लगेगा। तो डेफिनेटली इसका आंसर हो जाएगा मैक्सिमम और मिनिमम दोनों को फाइंड आउट करने में ऑर्डर ऑफ वन लगेगा। तो राइट आंसर हो जाएगा सी, डी ऑप्शन हमारा इनकरेक्ट हो जाएगा फॉर दिस क्वेश्चन। तो इस तरह से हमें सारे क्वेश्चंस को सोल्व करना है। होपफुली आपको समझ में आ रहा होगा। लास्ट क्वेश्चन है फॉर दिस वीडियो, जो कि हमारा मैक्स हीप कंसेप्ट दिया हुआ है, इसको इंसर्ट करना है और इसको सोल्व करना है। कैसे हम सोल्व करेंगे वो मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूं कि कैसे हम सोल्व करेंगे। प्रायोरिटी की दी हुई है, मैक्स हीप इंप्लीमेंट करना है, पांच एलिमेंट आपको स्टार्टिंग में दिए हुए हैं, level order traversal of heap ये को आपको दिया हुआ है। देखिए जो गिवन है उसको पहले इंसर्ट कर लेते हैं टेन, उसके बाद एट आया तो सबसे पहले लेफ्ट में फिल करते हैं क्योंकि कंप्लीट बाइनरी ट्री होता है ये भी, फिर फाइव, देन नेक्स्ट एलिमेंट है थ्री और नेक्स्ट एलिमेंट है टू। ये पांच के पांच एलिमेंट मैंने हीप में स्टोर कर लिए। ये हमेशा जो रिप्रेजेंटेशन होती है इसकी हमेशा एरे की फॉर्म में होती है। तो आ, मैं थोड़ा सा आपको क्लियर कर देता हूं। यहाँ पर जो इसका एरे के अंदर स्टोर होगी वैल्यू बिफोर इंसर्शन, वो वैल्यू होगी टेन, फिर उसके बाद एट, फिर फाइव, फिर थ्री और फिर टू। ये सीक्वेंस होगी। इसी सीक्वेंस में हमें क्वेश्चन में गिवन था, ठीक है, इसी सीक्वेंस में हमें क्वेश्चन में गिवन था, इसी को हमने यहाँ पर नोट डाउन कर लिया। अब हमें क्या कह रहा है ये क्वेश्चन में, टू न्यू एलिमेंट आपको इंसर्ट करना है। पहला एलिमेंट आया वन, तो मैंने अभी आपको बताया था कि जब कभी भी आपको इंसर्ट करना है, ये आपको गिवन है ट्री, जब कभी भी आपको इंसर्ट करना है तो हमेशा लेफ्ट टू राइट फिल होगा। तो इस नोड का लेफ्ट फिल हो चुका है, राइट फिल हो चुका है। अब यहां पर हम वन को इंसर्ट करेंगे, मगर इंसर्ट करने के बाद हम हमेशा ये चेक करेंगे कि मैक्स हीप की प्रॉपर्टी को वायलेशन नहीं होना चाहिए। मैक्स हीप का मतलब है कि जो पेरेंट नोड है हमेशा चाइल्ड नोड से ग्रेटर होगा। तो टेन जो है एट फाइव से ग्रेटर है, एट जो है थ्री टू से ग्रेटर है, फाइव किससे ग्रेटर होना चाहिए? जो इंसर्टेड एलिमेंट है वन, वो ग्रेटर है, तो there is no problem. Clear. Next element आ रहा है हमारा सेवन। सेवन कहां जाएगा? फाइव के राइट में। मगर आप देख सकते हो जो इंसर्ट होने के बाद हम चेक करेंगे कि मैक्स हीप में होना चाहिए, मगर यहां पर वायलेशन हो रहा है, तो हम क्या करेंगे, यहां पर जब कभी भी वायलेशन होगा तो हम उसको स्वैप कर देंगे। तो सेवन यहां से हटके क्या आ जाएगा? फाइव, और फाइव यहां से हटके सेवन आ जाएगा। फिर इसका भी पेरेंट चेक करेंगे। मान लीजिए जो एलिमेंट है वो यहां पर आ रहा है और वो इससे भी ग्रेटर है, हो सकता है, ठीक है। तो अगर ये ग्रेटर होता तो यहां पर स्वैप, अगेन यहां पर स्वैपिंग होती, मगर यहां पर नहीं है तो दैट्स फाइन। तो आफ्टर इंसर्शन इसने पूछा है दोनों एलिमेंट को इंसर्ट कर देंगे तो एरे का जो रिप्रेजेंटेशन है स्टोरिंग सीक्वेंस क्या होगी, ये क्वेश्चन है। तो ऑब्वियसली पहले टेन होगा, फिर उसके बाद एट। देखिए ऐसे स्कैनिंग होती है, पहले ये, फिर ये, फिर ये, इस तरह से स्कैनिंग होती है। तो टेन के बाद एट, एट के बाद क्या आ गया? सेवन, ठीक है। सेवन के बाद थ्री, उसके बाद two, then one and then last में फाइव। तो ये रिजल्ट आ जाएगा हमारा। तो इसके कॉरेस्पॉन्डिंग अगर हम देखें तो कौन सा मैच कर रहा है? डी ऑप्शन हमारा मैच कर रहा है, ठीक है। तो इस तरह से आपको मैक्स हीप में कैसे इंसर्ट करते हैं, जो ये मैंने स्वैपिंग वाला बताया, इसको हैप्पीफाई बोलते हैं, ठीक है। इस फंक्शन को हैप्पीफाई बोलते हैं, ठीक है। हैप्पीफाई हमने यहां पर किया है, क्लियर। तो इस तरह से मैंने सारे क्वेश्चंस आपके कवर कर दिए। फिफ्टी क्वेश्चंस की हमारी सीरीज थी, फिफ्टी के फिफ्टी क्वेश्चंस हम कंप्लीट कर चुके हैं। प्लीज लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। Thank you, thanks to all.